You need to know में सवगत है दोस्तो आज हम बात करने वाले है Flipkart Supercoin को कैसे redeem करना है और उससे कैसे आप कोई भी product purchase कर सकते Flipkart से दोस्तो इस वीडियो में मैं सबसे पहले बात करूँगा terms condition के ठेक है उसके बाद बात करूँगा कि आपको कैसे उसको यूज करना है तो उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा अगर मेरे चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर लिए जो घंटी का बटन को प्रेस कर दीजी जिससे के आगे का notification और वीडियो सबसे पहले आप देख पाए और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना हुले जो दोस्तों मैंने कल जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने बताया था कि फ्लिपकाट जो है यह offer दे रहा है कि आप अपना कोई भी product खड़िदे के समय आप अपना जो है सुपर कोई यूज कर सकते हूं ठीक है तो दोस्ति यह offer आ चुका है और इसको एविल करने के लिए आपको सबसे पहले जो करना है वो यह है आप अपना प्लेइ स्टोर में जाके इस फ्लीपकाट अप्लिकेशन को अपडेट कर लिजिये ठीक है उसके बाद मैं आपको बताता हूं क्या-क्या पॉसे से क्या का टम्स कंडिशन है जी दूस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूं ठीक है दोस्तों को इसकिप मत करिए तो आप मीश हो दूसरा कंडिशन यह offer जो है सारे product के उपड़ applicable नहीं है कुछ selected eligible जो product उसी के उपड़ eligible के product के उपड़ी आप उसको redeem कर सकते हो ठीक है सब product पे यूज नहीं कर सकते हो 3rd and 3rd जो सबसे important वो यह है इस coin को आपको use करना है तो आप अपना पुड़ा coin एक साथ use नहीं कर सकते हो so certain percentage जो होगा like अगर product का दाम है 100 रुपे उसका कुछ percentage जो होगा 5% के 10% वो आप use कर सकते हो so आगे मैं example के साथ मैं दिखाऊंगो तो आपको explanation clear हो जाएगा और तो question है तो दोस्तों को आप पैंचा लेंगे कैसे की हर product के उपर नहीं है मैंने बताया आपको सुरू में कि हर product के उपर यह applicable ली तो आपको इसको identify कैसे करना है तो चलिए दोस्तों मैं दिखा देया था identify कैसे करना है तो मैं यह सू का जो section यहां पर में क्लिक करता हूं ठीक है दोस्ता आप देख सकते यहां पर सबसे पहले देखिए दो सू दिख रहे है आपको Asian का और यहां पर आपको Metronaut का दिख रहे है सूज ठीक है लेकिन आपको एक चीज़ डिफरेंस दिख रहे है वह है नीचे देखिए Metronaut का जो सूज है यह वहां पर देखिए आप एक 34 लिखा है और यहां पर आप देख सकते हो शूपर को सिंबल्ड दिया है ठीक है तो अगर ऐसा सिंबल दिया रहा था सूपर को तो इसका मतलब यह है कि इस पोडेक्ट को पर्चस करने के लिए आप अपना सूपर कर सकते हैं लेकिन कितना तो आपको पे करना है 630 प्लास 34 मतलब 630 आपका अमाउंट रूपीज में और साथ में 34 जो है सुपर कोई तो यहां पर दोस्तों इसको मैं एक्जांपल करते पर लेता हूं कि इसको कैसे बाई करना है दोस्तों यहां पर एक चीज़ आप मेरा 1000 कॉइंट हुआ और यह ओफर बंद कर दिया फ्लिपकट का थाउजन वाला वाउचर एविल नहीं कर पा रहा हूं बहुत लोगों ने मेरा पीबियास फीडियो पर बोला है तो दोस्तों यह स्पेशल उन लोग के लिए जिनका जस्ट हजार होने वाला था मतलब पचास क जिनका जो था ना पहले उसका होने वाला था या फिर हुआ है जस्ट और रूल्स चेंज हो गया तो उन लोग के लिए खुश कवरी है तो आप अपना हर कॉइन का जो है फाइदा उठा सकते हो तो दोस्ता आप देखिए यहाँ पर एक कॉइन इस इकल टू एक सूपर कॉन करना यह हैं यहां पर आपको फावा जो जयनलिटेश भी अध्रेस यहां पर सिलेक्ट करना हे ठीक है ऐस् constitu याप six tip नहीं कर Zombie से आगी मेरेपास को यहांक्रूत place order मुझे click करता हूँ सो देखते क्या होता है सो place order करने पर मुझे payment option नाए गया सुई दोस्तों यहाँ पर आपको जो है payment option पर ही आपको ORADIM का option मिलगा जी दोस्त अब देख सकते हो यहाँ पर payment कर जो option है यहाँ पर इस payment option पर यहाँ पर एक option दिख रहा है ठ़िक है पे उस इसको आपको चेक में चेक बॉक्स में क्लिक करना है तो जैसे मैं चेक बॉक्स में क्लिक करते हैं यहां पर देखें दाम देखें चेंज होगे ठीक है तो यहां पर आपको 630 30 plus 34 का divide हो गया तो यहां पर अगर मैं continue करता हूं तो मुझे अभी 630 का ही payment का option आएगा ठीक है जी दोस्ता अभी आप देख सकते हो 630 का ही option आ रहेगा मुझे अभी यहां पर credit card debit card का जो भी option है यहां पर दाल के मैं यहां पर इसको payment कर सकता हूं सो दोस्तों यह रहा पूरा process कैसे आपको buy करना है लेकिन इक बाद आप notice कि नहीं फिर मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर जो है ना आपका coin जो है coin का percentage एक product के लिए एक नहीं होता मतलब एकदम particular नहीं कि 5% ही होगा 10% ही होगा हर product के लिए अलग-अलग होता है मतलब यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर 5% का स्रीप जो है आपको differentiation मिलेगा कुछ product में दिखा तो जहां पर 10% कभी आपका discount होगा ठीक है यहां इस product पर तो है नहीं तो आप देख लीजेगा बहुत सारा product है जहां पर आपको 10% का भी आपको मिलेगा discount so depend upon the product कि आपको 5% भी मिल सकते या फी 10% भी मिल सकते या फी 15% भी मिल सकते है तो अलग-अलग